हेलो दोस्तों, welcome back to our agriDigest channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम दो विभिन्न टाइप के कल्टीवेशन के बारे में जानेंगे जो बहुत ही कंफ्यूजन रहते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स ये दोनों टर्म में बहुत कंफ्यूजन रहते हैं। तो एक है Land rotation और दूसरा है crop rotation. दोनों के बीच में क्या अंतर है, क्या-क्या डिफरेंसेस है वो जानेंगे और फिर इनका क्या फ़ायदा है या क्या डिसएडवांटेजेस है उन चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो जब हम बात करते हैं दोस्तों Land rotation के बारे में, तो Land rotation है क्या? Land rotation में क्या होता है दोस्तों, इसमें हम लोग क्या कहता है, ये एंशिएंट टाइप ऑफ क्या कहता है कल्टीवेशन है। इसमें क्या कहता है, फॉरेस्ट एरिया को कल्टीवेट कर, कर देते हैं या फॉरेस्ट को कट डाउन कर देते हैं। उसके बाद फिर उसको हम लोग बर्न करके फिर वहाँ पे कोई एक क्या कहता है कल्टीवेशन करते हैं। फिर क्या कहता है उस एरिया को एक बार जब उसमें हम लोग कर लेते हैं कल्टीवेशन तो फिर दूसरे एरिया पे हम लोग शिफ्ट करते हैं। इस तरह क्या होता है, एक कंटिन्यूसली एक बहुत ही बड़ा एरिया जो फॉरेस्ट का वो कल्टीवेशन होता है। तो इससे हमारे इन्वायरमेंट को बहुत नुकसान पहुंच जाता था। तो इस प्रोसेस में जो था उसमें क्या करते थे हम लोग, फॉरेस्ट एरिया को कट करते थे और उसके बाद उसमें कल्टीवेशन करते थे। तो इसमें लैंड का रोटेशन होता था, यानी लैंड बदला जाता था। एक कोई भी कल्टीवेशन किए, एक क्रॉप हुआ, एक सीजन के बाद फिर दूसरे सीजन में दूसरे क्या कहता है लैंड पे हम लोग चले जाते थे। तो इसीलिए इसका नाम पड़ा है Land rotation, यानी लैंड का रोटेशन हो रहा है। क्रॉप जो है वो सेम रह सकता है। जो राइस कल, पहले राइस का कल्टीवेशन होता था तो राइस ही कंटिन्यू हो जाता था। दूसरा क्या है, इससे हमारे सॉइल के प्रोडक्टिविटी है जो वो लॉस्ट हो जाता है। क्यों? क्योंकि एक ही लैंड एक ही क्रॉप जो है क्या कहता है उसमें बार बार उगाया जा रहा है, तो उसकी वजह से उसका क्या आता है प्रोडक्टिविटी जो है वो सॉइल का लॉस्ट हो जाता था। दूसरा, इसमें हम लोग हम पहले भी बताया जो लैंड का रोटेट होता है, लेकिन क्रॉप क्या होता है फिक्स होता है, यानी जो क्रॉप है वो फिक्स रहेगा हमेशा। क्या कहता है, जैसे अगर कोई भी कल्टीवेशन कर रहा है तो उसमें क्या हो रहा है, लैंड को तो चेंज कर रहा है लेकिन राइस का कल्टीवेशन कंटिन्यूसली चल रहा है। इससे क्या होता है, सॉइल इरोजन होता है, क्योंकि इसमें हम लोग लार्ज नंबर ऑफ प्लांट्स और ट्रीज़ को कट डाउन करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है सॉइल का इरोजन होता है। क्योंकि पेड़ अगर लगा हुआ रहेगा तो उससे क्या होगा, हमारा सॉइल इरोजन नहीं होगा, लेकिन हम यहाँ पे पेड़ को ही कट डाउन कर दे रहे हैं। दूसरा है, इसका दूसरे नाम से भी हम लोग जानते हैं shifting cultivation या फिर jhum cultivation. जो एंशिएंट कल्टीवेशन था उस समय हम लोग इसको jhum cultivation कहते थे, इसी को हम लोग shifting cultivation कहते हैं, क्योंकि लैंड का शिफ्ट हो रहा है एक सीजन के बाद दूसरे सीजन में, या फिर क्रॉप जैसे जैसे हम लोग एक क्रॉप को कट किए, हार्वेस्ट किए, फिर दूसरे क्रॉप को जब हम लोग कल्टीवेट करने जाते हैं तो वहाँ पे हम लोग लैंड को शिफ्ट करते हैं, इसी की वजह से इसको हम लोग shifting cultivation कहते हैं। दूसरा क्या कहता है, ये नॉर्थ ईस्ट एरिया पे ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से हम लोग झारखंड हुआ, उसके बाद मध्य प्रदेश हुआ, छोटा नागपुर प्लेटू है, इन एरिया पे या कोई भी हिली एरियाज पे इन कल्टीवेशन का ज़्यादा उपयोग किया जाता था, लेकिन अब इसमें धीरे धीरे बंद हो रहा है। दूसरा टाइप का जो कल्टीवेशन है वो है crop rotation.
Crop rotation में क्या है, जो इसको हम लोग क्या जानेंगे, जिस तरह उसमें लैंड का रोटेशन हो रहा था उस तरह इसको हम लोग क्या कहता है क्रॉप का रोटेशन होगा, यानी लैंड फिक्स रहेगा लेकिन हम लोग क्रॉप को चेंज करेंगे। ये जस्ट रिवर्स है क्या कहता है Land rotation का। दूसरा इसमें क्या है, सोइल का जो प्रोडक्टिविटी है, यानी जो कोई भी सोइल, जिस सोइल में हम लोग क्रॉप का रोटेशन कर रहे हैं उसका प्रोडक्टिविटी बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, क्रॉप का रोटेशन हो रहा था, अभी कुछ क्रॉप्स लगाए जैसे राइस, फिर कुछ दिन बाद उसमें मूंग उगा दिए या कुछ ना कुछ क्रॉप उसमें चेंज करते रह रहे, तो इसकी वजह से क्या होता है सोइल का प्रोडक्टिविटी बढ़ जा रहा है। और जब हम लोग कोई लिग्यूमिनस क्रॉप्स उगाएंगे तो उसमें और भी उसका प्रोडक्टिविटी बढ़ जाएगा। दूसरा क्या है, यहाँ पे क्रॉप को रोटेट कर रहे हैं, यानी क्रॉप चेंज हो रहा है लेकिन लैंड जो है वो फिक्स है, यानी एक पर्टिकुलर लैंड में हम लोग क्या कहता है क्रॉप को सीजन बाय सीजन उसको चेंज कर रहे हैं। दूसरा क्या हो रहा है, ये जो क्या कहता है जब हम लोग crop rotation करते हैं तो इससे हमारा क्या होता है सोइल इरोजन को चेक करते हैं, यानी सोइल इरोजन को हम लोग कंट्रोल कर पाते हैं और हमारा जो सोइल का मॉइस्चर है उसको भी हम लोग कंजर्व कर पाएंगे। उसके बाद फिर आगे हम लोग क्या कहता है इसके बारे में क्या जान सकते हैं, जो ये हमारे सोइल का फर्टिलिटी को इंक्रीज़ करता है। कैसे कर सकता है, तो उदाहरण के रूप में बता रहा है, जो एक मान लीजिए कोई एक फील्ड है, एक यानी फील्ड है ये, इस फील्ड में हम लोग क्या कर रहे हैं, राइस को पहला बार कल्टीवेट किए, तो इसमें जो न्यूट्रिएंट्स थे वो राइस के प्लांट्स ने ले लिया। फिर अगला सीजन आया या फिर अगला जो हम लोग क्रॉप्स लगा रहे हैं उसमें हम लोग फिर राइस को चेंज करके अब हम लोग क्या कहता है कोई भी लिग्यूमिनस क्रॉप्स लगा दिए, लिग्यूमिनस क्रॉप्स लगा दिए। तो अब क्या हुआ, लिग्यूमिनस क्रॉप्स क्या करता है हमारा नाइट्रोजन क्या कहता है फिक्सेशन में मदद करता है, जिसकी वजह से क्या होगा फिर क्या कहता है उस फील्ड में क्या कहता है न्यूट्रिएंट का जो कमी था वो न्यूट्रिएंट कमी को पूरा कर देगा। तो इस तरह जब हम लोग बार बार क्रॉप चेंज कर रहे हैं तो यहाँ का क्या कहता है जो सोयल का फर्टिलिटी है वो बढ़ जाएगा। लेकिन जब हम लोग Land rotation में देखते थे वहाँ क्या होता था सोयल का फर्टिलिटी को क्या होता है लॉस हो जाता था या फिर घट जाता था। तो उसी के लिए एक एग्जाम्पल भी नीचे हम बता रहे हैं, जो क्या हुआ पहला कोई क्रॉप्स राइस लगाए, उसके बाद फिर हम लोग चेंज कर दिए वीट, फिर उसके बाद फिर मूंग लगा दिए। या दूसरा हम लोग ये कर सकते हैं जो ये मान लीजिए कोई ईयर 2020 का था ये, अब हम लोग क्या किए 2021 का जब बात कर रहे हैं तो इसमें हम लोग क्या कर दिए, राइस तो पहले भी उगा रहे थे अभी भी राइस उगा रहे, लेकिन जैसे वीट उस समय दूसरा क्रॉप ले रहे थे, यहाँ पे दूसरा क्रॉप हम लोग क्या ले लिए मस्टर्ड, और जहाँ पे हम लोग मूंग ले रहे थे यहाँ पे चिली ले लिए। तो इस तरह क्या हुआ, यहाँ क्रॉप का जो क्या कहता है जो क्रॉप है यानी उसका हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे चेंज कर रहे हैं, तो क्रॉप का रोटेशन हो रहा है, इसकी वजह से हम लोग इसको crop rotation कहते हैं। तो ये बहुत ही कंफ्यूजन होता है, ये अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं, जो क्या कहता है crop rotation का एग्जाम्पल पूछ लेता है, या फिर Land rotation क्या होता है, Land rotation का दूसरा नाम क्या है, तो दूसरा नाम jhum cultivation है या फिर shifting cultivation. Land rotation का एग्जाम्पल पूछ जाता है। तो या फिर किन किन एरियाज पे Land rotation होता है, या फिर क्या कहता है जब हम लोग किसी भी क्या कहता है सेमेस्टर या ईयर का एग्जाम देते हैं तो वहाँ पे अक्सर ये Land rotation और क्या कहता है crop rotation का अंतर पूछता है। तो ये बहुत ही कंफ्यूजिंग टर्म था जो बहुत ही अक्सर पूछा जाता है। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में हम दूसरे कंफ्यूजिंग वर्ड या फिर उस तरह इंपॉर्टेंट टॉपिक पे फिर से चर्चा करेंगे। जब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।